तो हेलो दोस्तों स्वागत आपके फिर सेग ने वीडियो पे अगर आप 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 आफ लाइन मार्केट में फोन खरिदने जाएंगे तो लिटरली वहाँ पे बहुत सारा फोन रहता है बट कन्फूजन वही पे हो जाता है कि कौन सा सबसे बेस्ट स्मार्ट फोन है कौन सा फ सभी में आपको फीचर्स काफी तगड़ा लेवल का देखने को मिल जाएगा जैसे पावर्फुल चिप्सेट मिलेगा जिससे आप अच्छी खासी गेमिंग कर पाएंगे के लावा 64 मेगा पिक्सल तक का क्यामरा मिलेगा फास्ट चार्जर का सपोर्ट मिलेगा बराड़ा से जानना चाहते हैं तो वीडियो में तक बने रहीएगा तो चलिए देख लेते हैं आज का वीडियो को नंबर पाच तो ऐसा है कि मैंने सभी फोन को फीचर्स के बैसे पर रैंक कर दिया है आखरी नंबर वाले फोन से स्टार्ट करेंगे घठते घठते एक नंबर तक सब्सक्राइब करते हैं परफॉर्मेंस से ही मेडिया टेक हैलियोजी 96 वाला चिपसेट देखने को मिलेगा यहां दोस्तों यह एक पावरफुल गेमिंग चिपसेट है प्रोसर काफी तगड़ा लेवल का मिलेगा जिसे आप अच्छे खासी गेमिंग स्पोन में कर सकते हैं अच्छे पावरफुल है लगबग साड़े तीन लाग के आसपास इस पॉन का अंतुत्वी स्कोर भी है जो कि 10,000 के प्राइज रेंज के स्कोर काफी जादा इंड काफी बेटर है बात करें बैटरी का तो मैं 54 मेच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है 33 वार्ट का ड मिल जाएगा तो चार्जर भी इस पॉन का बढ़िया मिलेगा अब बात करते हैं इस पॉन का डिस्प्ले का तो इसमें जो है न 6.6 इंच का फूल एचडी प्लस LCD डिस्प्ले देखने को मिलेगा 120 हर्ट का हाईयर रिफ्रेश सेट एं 180 हर्ट का टस सेंपलिंग रेट दिया गया है चार्जा सीनिट का ब्राइटनिस भी मिलेगा तो यह डिस्प्ले ऐसा है कि स्पॉन का का यह बढ़िया मिल जाएगा और 10,000-11,000 वाले फो में 120 हर्ट का यह रिफ्रेश डेट मिल रहा है तो यह चीज काफी बढ़िया है अब बात करते हैं स्पॉन का का तो तो में प्राइमरी केमरा 50 MP का है बाकि एक केमरा 2-2 MP का है जो कि मैक्रो संसर और डेप संसर है और सलफी केमरा 16 MP का है अब इन कैमरा से मैकसीमम 10TP पर वीडियो रिकोडिंग कर सकते हैं ठट 3F पर तो ऐसा है कि फोन का कैमरा जो हना आपको बढ़िया मिल जाएगा 10,000-1,000 वाले फोन में जैसा कैमरा होना चाहिए न उससे काफी बेटर इस पॉन का कैमरा है इसके अलावा बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं तो यह फोन प्लस्टिक बिल्ड पर ही बनावा दिखेगा प्लस्टिक का फ्रेम दिया गया है तो 490 गराम इस पॉन का वेट है अगला फोन का प्राइज पर आपको बात कर लेंगे तो ले सकते हैं अधरवाई चलिए वीडियो में थोड़ा सागे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का प्रेम लिस्ट के चोथे नंबर प्याता है पोको के तरब से पोको M5 4G यहां दोस्तों यह फोन भी परफॉर्मेंस के मुकाबले में काफी बढ़िया है चलिए देखते हैं क्या कुछ इस फोन में दिया गया है इनमें 6.5 इंच का फूल HD पलस IPS डिस्पले देखने को जो की वाटर ड्रप नौज के साथ आता है इसमें 90 हर्ट का इसकी डिफ्रेस्ट का टर्स सेंप्लिंग रड़ दिया गया है एंड 1100 नीट्स का पिक ब्राइटनेस भी मिलेगा अब बात करते हैं स्पॉन का परफॉर्मेंस का तो में मेडिया टेक हेलियो जी 99 वाला एक इच चिपसेंट 6 नैनोमीटर पर बना हुआ है और 3.5 वाट क्या सपास इस पॉन का भी अंतूतु स्कोड है नो डाउट प्रोसेसर इस पॉन का का काफी पावर्फुल मिलेगा जिससे अब अच्छा-कासा गेमिंग स्पॉन में कर सकते हैं इससे कोई दिक्षत वाली बात नहीं प्रेमर के भी बैक्साइड तीन कैमरा देखने मेंसर इस प्रॉरादी मेट यहहाइसते हैं कि स्पॉन का बढ़ हम जाएगा अब बात करते हैं में करेंगे तो यह फोन प्लास्टिक बिल्ड पर ही मनावा दिखेगा प्लास्टिक का बैग प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है इस फोन का सही है 8.9 mm का थिकनेस और 201 ग्राम का वेट है वेट और थिकनेस जो अनलग बग नॉडमल ही है इस फोन का इसके लावाइन में 3.5 mm वाल दो वेरेंट में आता है पहला आता है 4400 जिसका प्राइज फिलाल के टाइम पर 11,000 रूपया है अगर आपको 12,000 रूपया में एक अच्छा पावरफुल स्मार्टफून चाहिए तो इसके लिए फोन को लेना चाहिए तो ले सकते हैं अजरवाइज चलिए वीडिये में आपने लिस्ट के तिसरे नंबर पर आता है टेक्नो के तरफ से टेक्नो पोवा फॉर यहां दोस्तों यह फोन भी अच्छा पावरफुल गेमिंग स्मार्टफून है और इस प्राइज रेंजी के हिसाब से मैं सभी फीचर काफी तगड़ा लेवल का देखने को मिलेगा तो बांकी बाद डिजाइन वगरा तो सही लगता है देखने में बांकी बाद इनमें 3.5 mm वाला हेड़फोन जैक मिलेगा इस्टूडियो स्पीकर्स भी दिया गया है डेडिकेटेड स्लोट इसमें भी मिलेगा स्कीरूटी के लिए फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और पूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो हाई ओस के साथ आता है जो के अंडरोइड 12 पर बेस है अब बात करते हैं स्पोर्ट का कुछ मैन मैन फीचर्स का तो में 6.8 इंच का एक बड़ा डिस्प्ले देखने को मिलेगा जो की IPS LCD डिस्प्ले है और इसमें 90 हर्ट का इसकी डिफेस रेट भी दिया गया है जिसे आपको मूवी देखने में या फिर गेमिंग भी करने में काफी मज़ा आएगा इसके लावा बात करते हैं स्पोर्ट का परफॉर्मेंस ए सब्सक्राइब करते हैं स्पोर्ट का इसमें कोई डाउट नहीं है इसका थूरा सा नुकसान यह है कि चार्जिंग में हलका फूल का टाइम ले सकता है बठा एक बड़ चार्ज होने के बाद आपको अच्छागा सा बेक अप भी तो दे देगा फिरा बात करते हैं वह 50 Megapixel का कैम्रा है और सेल्फी ड्र 8 Megapixel का है आप पीछे का केम्रा से maximum 2 के तक भी वीडियो को कर सकते हैं 30нож सपर और एक्षीं एकसिमं students pense नहीं पर देखा होगा मिल रहा है सक्रशेक हैं यहां पर आपको 8GB का RAM मिल रहा है इस फोन का प्राइज Amazon पर फिलाल के टाइम पर 11,999 रूपया है यानि कि 12,000 रूपया है और इसी फोन का प्राइज फिलाल के टाइम पर फिलिप काड़ पर 12,000 के आसपास में है इस फोन को आपको जहां से सही लगे पाई करने में वहां से आ जरवाई चलिए वीडियो में थोड़ा सागे बढ़ते और बात कर लेते अपनी लिस्ट का अगला फोन का नमबर दो तो अपनी लिस्ट में सिकेंडर नमबर पे आता है पोको के दरब से पोको M4 Pro 4G और ऐसा है कि फिलाल की टाइम पर यहां फोन आपको 11,999 रूपया में मि मिल रहा है और इस आप से इस पों को एक अच्या ओल्रांडर स्मार्टफोन कह सकते हैं क्या कुछ इस पोन में मिलेगा क्या स्पेसिफिकेशन है चलिए जान लेते बिरके स्धेर करते हैं प्रफवार्मेंस से इसमें Jcimento आप लोगों के मन में यह सवाल आ रहा होगा कि इस पोन से अच्छा चिपसेट तो वह दोनों वाले फोन में चिपसेट था फिर भी मैंने इस पोन को सिकेंडर नॉमबर पर इसलिए रखा क्योंकि इस पोन में परफॉर्मेंस ही नहीं इसके लावा कैमरा बढ़िया मिलेगा अच्छे फीचर्स हैं जो वह दोनों वाले फोन में नहीं था यह प्रोसर ट्वल नैनोमीटर पर बनावा है लगबग साड़े तीन लाक्या सपास इस पोन का अंतुतु इस पोड़ भी है जो हना काफी हैवी लेवल का मिलेगा जिसे आप अच्छा खासा गेमिंग इस पोन के देगा बात करते हैं सपोन का क्यामरा का तो के बैक साइड 3 केमरा देखने को मिलेगा ऐसी कैमरा 6 काफी तकड़ा लेवल का मिल जाएगा जैसा कैमरा 12000 वाले फोन में होना चाहिए न उससे काफी बहतर स्पॉंड का कैमरा है फिरा बात करते हैं स्पॉंड का डिस्प्ले का तो इन में 6.4 इंची का फूल 64GB का इंटरनाल स्टूरेज मिलेगा और आप मैक्सीमम वन टीबी तक का मैमोरी को इसमें लगा सकते हैं इसके लबावा बिल्ड क्वालेटी की बात करेंगे तो यह फोन पॉली कार्बोनेट बोडी के ही साथ आता है यानि कि प्लस्टिक का फ्रेम दिया गया है और डिजाइन का सपोर्ट मिलेगा और साइड माउंटेड फिंगर पेंट का संसर में दिया गया है और यहां फोन जो है ना एमाई वाइट हटीन के साथ आता है जो कि एंड्रोइड 11 पर बेस है फिर बात कर लेते हैं आखरी में प्राइज कर दो यह फोन तीन वेरियंट में आता है पहला सपे दो निएक लेन चाहे तो ले सकते हैं अदरबाइज चलिए वीडियोमें थोड़ा सागे बढ़ते हैं और बात कर लेते अपने लिस्ट का अगला फोन का नमबर एक तो अपने लिस्ट में आखरी फोन आता है मोटो के दरब से मोटरोला जी फोटी फ्यूजन फिलाल के टाइम पे यह फोन आपको 11000 के आसपास में ही देखने को मिलेगा इसके जैसा फीचर जोना 11000 वाले किसी भी फोन में आपको देखने को नहीं मिलेगा फीचर ज फोन का वेट एंट 9.6 mm का थिकनेस है वेट और थिकनेस जो हना 14 जादा जरूड है वेट और थिकनेस जादा होने का कारण यह है कि इसमें 6000 बैटरी है इसके अलावान में 3.5 mm बाला हेड़फोन जैक मिल जाएगा हाइब इस लोट भी दिया गया है सेकिरूटी के लिए फे जरूर है पर अभी के भी टाइम पर यह फून काफी अच्छा फीचर के साथ आता है इसके लावा बात करते हैं स्पॉन का कुछ मैन मैन फीचर्स का तो इसमें 6.7 इंच का फूल हडी पलस IPS LCD डिस्प्ले देखने को मिलेगा जिसमें 120 हर्ट का हाई रिफ्रेस रेटेट और पांसों हिट्स का ब्राइटनेस दिया गया है और इसमें HDR10 का सपोर्ट भी है इस स्पॉन का बढ़िया है यह तो हो गया डिस्प्ले अब बात करते हैं स्पॉन का परफॉर्मेंस इसमें डेगन 722 वाला चीपसेट देखने को मिलता है यह चीपसेट जो है ना एक अच्छा पावर्फुल चीपसेट है अगर आप इसमें गेमिंग भी करना चाहेंगे तो वह भी कर पाएंगे इस से कोई दिक्कत वाली बात है नहीं प्रोसर जो है इसमें पाइट करते हैं अगर आपको बड़ा बैटरी वाले एक अच्छा स्मार्टफोन चाहिए तो इसके लिए यह फोन आप यह उप्सन हो सकता है खिरा बात करते हैं स्पोन के बैक साइट तीन कैमरा देखने को मिलेगा प्राइमिरी कैमरा 64 मेगा पिक्सल का है सिकेंट कैमरा अल्टरा वाइड अब पीछी का कैमरा से मैक्सिमम् 4G तक की वीडियो रिकोडिंग कर सकते हैं 30 एपिस पर एंड 60 पिस ऑस्पर अब बाड़ा घजर वाले तेरह वाले फोन में जैसा तेरह हजार रूपया है डॉन्ट वेरे इस फून का बेस्ट वेरेंट भी आता है 4400 जिसका प्राइज फिलाल के टाइम पे 11000 रूपया है तो अब ही कि टाइम पे 12000 के एंडर में अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्ट फोन चाहिए तो नो डाउट यहां फून आपके लिए फोन को ले सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही वीडियो को अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ